राज्यस्तान में नवंबर महीने में होने वाली निकाय चुनाव से पहले प्रदेश में गहलोद सरकार स्ट्रेट हाइवेज पर दुबारा टोल्टेक्स लगाने के लिए निर्ने ले रही है और गहलोद सरकार के इस निर्ने का भाशपा विरोध भी कर रही है जिसको लेकर भाशपा गहलोद सरकार के खिलाफ स्ट्रेट हाइवेज पर टोल्टेक्स के मुद्दे को भुगाने की कोशिश में लगे हुए है वहीं प्रदेश की अशोक गहलोद सरकार का स्ट्रेट हाइवेज पर फिर से टोल्टेक्स लगाने का निर्ने को लेकर भाशपा मुख्य मं अशोक गहलोत को घेरने की कोशिश कर रही और भाजपा ने स्ट्रेट हाइवे पर नीजी वाहनों पर टोल्टेक्स के निरने की विरोध में गहलोत सरकार के खेलाफ खुब धर्ना प्रदर्शन किया और नारे माजी भी की भाजपा का कहना है कि पूर्ववती वसुंद्रार राचे सरकार के कार्यकाल के दौरान प्रदेश में स्ट्रेट हाइवे को नीजी वाहनों के लिए टोल्टेक्स से मुक्त कर दिया गया था पर अशोक गहलोत की सरकार ने नीजी वाहनों को लेकर स्ट्रेट हाइवे पर फिर से टूल टेक्स लगाने का अंडर ने लेकर जन विरूती काम किया है